रात करते हैं रादनेतिक सरगर्मियों की ठंड का मौसम है लेकिन जम्मो कश्मीर में गर्मी बढ़ रही है रादनेतिक महाल गर्म हो रहा है किसलिए क्योंकि रादनेतिक पार्टियां के नेता निकल रहे हैं जम्मो कश्मीर में और बयानबाजी का रहा है बयानबाजी का भी कॉंग्रेस को बहुत अच्छा खासा सुनाया है और अपना एजेंडा भी सामने रग दिया है हालांकि गुलाम नभी अधास साथ पर वो कुछ नहीं बोले है लेकिन आपको सबसे पहले सुनवाएंगे कि क्या फारुक अब्दुल्ला साथ बोले हैं फारुक अब्दुल्ला साथ क्या कुछ बोले हैं सबसे पहले वो आप सुनेगा मैं चलमस्चित बनाओंगा मैं मैं बस्चित बनाई है मुझे वोट तो नहीं वोट चाहिए तो अपने काम पर वोट लीजिए जो अपने काम किया लों को उनकी बलाई की है उनकी गरीमी दूर की है उनकी बिमारी दूर की है क्या गंगा लो लाशे बहनी रहें कि चुणके उने पास वो सादर नहीं थी क्या जमू वासी भूल रहे या गैस नहीं थी अक्सिजन से कहते हैं और आप कहते हैं देश आस्मान की तरफ जा रहा है हम वैक्सिन दूसरे मुलकों में बेच रहे हैं खुद अपने लोगों को मरवा रहे हैं हमने करना है हमने उठना है हमने वो रास्ता इस्तमाल करना है जिससे हमारा हक वापस आए हम इंसे को और नहीं मांगते हम इंसे महल नहीं मांगते हम इंसे प्राइमरिसी नहीं मांगते ह हम इंसे अपना हथ मांगते हैं जो तुमने हमसे च्छीना वो वापस कर यहां लोगों को खुशे हैं वापस दो आपने वादा किया था हमसे वजीर आज़न याद करिए आपने कहा था दिल की दूरी और देहली की दूरी हम दूर करेंगे मुझे बताइए चोबीस जून से आज तक कौन सी दूरी आपने दूर थी और कौन सा दिल से आपने हमें मिलाया है बताइए यहां के लोगों को बताइए जोन बोनने के लिए तो आपने बड़े लोग रख रखी है वो तो रोज हरना कोई ना मीडिया यह फेकता रहता है मग जर नफरतें बंद करिये यह तो देश नहीं रहेगा